लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइटिन को प्रेस करें लेटेट्स करें अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें से लेट लेट्स कि लेएटिनिय। tough l झाल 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 आपको शिकायत क्या है शिकायत यह है जनाब आला कि आज कल पुलिस वालों से कोई डरता ही नहीं यह तो पुरानी वात है क्या कहा बुलिस वालों से कोई डरता नहीं है जी नहीं जवान लड़किया अपने घर से निकल नहीं सकती सड़क पर चल नहीं सकती तो सड़क पर चलिया मत फटपात पर चलिया आपका एकसिनट नहीं होगा लगता है आपके उपर का माला खाली है आप कुसे बालू आपकी अकलमंदी की बातों से लगता है कि खोपड़ी का कमरा खाली पड़ा हुआ है करेक्ट खामोश पेजी मेडम मामला क्या है सर एक तो मामले हो तो बताऊं यहां तो साल भर से मामले ही मामले चले आ रहे हैं साल भर से इसके तो गोल्ड जिबली हो गई आप क्या पहले किसी सिनिमा में काम करते थे इनको मना कीजे ना सर इस्कीजी मेडम यह अपनी अकलमंदी की वज़े से सब इंस्पेक्टर से हवाल लग बन गया दुनिया आगे बढ़ती यह पीछे जा रहा है सर फाइदा होता ना आदी बुड़ा नहीं होता देख लिए आपने अब चुप रहो तुम फिर बताईए के नहीं जाती है अब मैं क्या कहूँ इन्हों ने टोक टोक के मेरा दिमाग फिरा दिया है यह तू बता ना सर एक बदमाश कॉलेज के गेट पर रोज़ाना खड़ा रहता है और हमें आते जाते देखकर आख पारने लगता है बास इतनी सी बात के लिए इतनी बड़ी परिश्या नहीं यह यह इतनी सी बात है पिछले एक साल से यह बत्तमीजी चल रही है क्या आपका कानून इस बत्तमीजी का इलाज नहीं कर सकता देखे मेडम आप फिकर मत कीजिए मैं खुद कल आपके कॉलेज में आऊंगा और इस बदमाश को रंगे हातों गिरफतार करोगा इसकी कोई ज़रूरत नहीं मैं उसे पकड़ कर लाई हूँ लीचे यह क्या है यह कदसे बढ़ा यह डंडा है और तू इसे आंख मा रहा है मत मुझे अख मा रहा है मुझे कुछ हो रहा है सबकिन ढुंस डि़ाइन माप करना सर, जम मैं मेरी माँ की पेट में था, मेरे बापने भी म 96 माँ को आक चादी उसके बाद तो मैं पैदा हो गया सा पैदा होते struggle, अजय तो मी ऑन्लाफ लेमन की आध ह का, इस अथधोर का दो, क्योर्त भूद को दोरे, दोर जाएンダ चल्ड बाग यहां से, मुझे बात मत कर तो नहीं करूँ, मैं तो करूँगा तुम सुनो या न सुनो, हम तो हाले दिल सुनाएंगे जाता है, ये मार्क है का सुबह छे बेचे का गया, इतनी राज गये वापस आया है और आप मस्का लगा रहा है, गुडी उनी, ब्यूटिफुल अब मैं क्या करूँ बुआ, अपनी किसमत में तो लगाने लिखा है गुंडों को डंडा और गुआ को मस्का जानती है बुआ, गुंडों का एक खतरनाग गैंग जो पुलीस को दो साल से तंक कर रहा था आज मैंने अपने जान पर खेल कर उन्हें गिर्फता कर लिया भाड में गई तरी क्या है अरे तेरे पिता ने तुझे मुएरी हवाले किस तरह किया था मालूम है, के बहन इसकी मा नहीं है मैं इसे तुम्हारे हवाले कर रहा हूँ तुम्हारी कोद में डाल रहा हूँ समझ लो, ये तुम्हारा ही बेटा है और फिर अपनी स्टेट और जंगल के कारोबार में फस किया और मुझे इस जंगली बच्चे के चक्कर में फसा गया आज तुझे कुछ हो गया होता, तो मैं तेरे पिता को क्या जवाब देंगे? अरे बुबा, मुझे क्या होगा? मैं तो उस खांदान में से हूँ, जो हमेशे मौत से कुछती लड़ते आए हैं. मेरे दादा जी याने तुम्हारे पिता जी मिलेटरी के बहुत बड़े ओफिसर थे, जिनने अपनी जान देश शान के लिए कुर्बान कर दी. और फिर मेरे पिता जी याने तुम्हारे भाई एक बहुत ही मुषूर शिकारी है, जंगल का हर जानवर उन से डरता है, जब ऐसे बहँदूरों का खून इस पाइप लैंन में दौड रहा है तो फिर मैं चुप कैसे रह सकता हूँ? that's why I like to fight with dangers and devils चुप कर, चल, खाना खाले अई भुवा कहां किसे कि अपड़ा आया है मसका लगाने वाया चीडी चीडी यह अच्छा नहीं है मैंना बदला दुसरा रंग दिखाऊ ना करेक्ट, यह अच्छा है आपके अब मेरी पसंद एक है Mr. A. Mr. Yes Madam What do you think? मेरी पसंद तुम्हारी पसंद यह क्या बख-बख हो रही है? मैं आप से नहीं, मैं तो इन, इनसे कह रहा था इनसे? अच्छा अगर दुबारा मेरी पसंद तुम्हारी पसंद की बाते की तो मैं तुम्हें सीधा आईची के पास ले जाओंगी, खीच कर, याद है ना मेरा विस्वेकर? अहाँ, येस इसे पैकर्टीजे? अच्छे जी देखो, ये कितनी अच्छी है, सिर्फ साड़े तिन सो रुपी है साड़े तीन सो रुपे, नहीं नहीं, बहुत महेंगी है कितने पैसे हुए? पैसे? पैसे तो आपके पती इन दे दिये वाट? पती? जी हाँ, वो दिखिये जा रहे है देखा, इसे कहते है पती-पत्नी पत्नी ने साड़िया पसंद की नहीं, कि पती ने बिना बताये बिल चुका दिया और एक तुम हो, कि एक साड़ी खरीदने को कहती हूँ, तो पागल कुत्ते की तरह काचने को डॉटते हो खुपसूरत साड़िया, खुपसूरत पत्नी को ही अच्छी लगती है, किसी भूत्नी को नहीं क्या कहा? सब फूल चाहिए? हाँ, फूल चाहिए तो सही, लेकिन मेरे लिए नहीं वो लड़की आरे ने पीछे, पंजाबी दूसमें, उसके लिए, ये पांच रुबे के फूल, पैकर के उसे दिरना साब वो कौन है? वो मेरी वो है, क्या है कि हाँ हमारा वो हो गया अच्छा चगरा हो गया मिम साफ फूल कितने के है? पैसे के परवा मत कीजिए, पैसे मिल गए पैसे मिल गए? हाँ किसने दिये? आपके पती ने मेरे पती ने? हाँ, वो देखो कार में अच्छा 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 नेम साफ ये प्रेम का पंधन बांगने वाले फूल है इनका जोड़ा अपने बालों में सजा कर अपनी पती की तरफ देखोगी तो वो खायल पंची की तना तुम्हारे चड़नों में गिर पड़ेंगे अहा, क्या करता है विजय, तु नहाने में एक घर्टा लगाता है अरे, क्या करूँ बुआ, तुमने बातरूम इतनी दूर बनवाया आने जाने में पॉना घंड़ा निकल जाता अब नाने 15 मिन नहीं लगेंगे, क्या तुम बातरूम को घड़ के अंतर क्यों नहीं बनवा लेती बिल्कुल नहीं, हर चीज अपनी जगे पर अच्छे लगती है आजकल के कोई मकान है रहने की कमरे में नहाने का कमरा बना देते है तुम नहीं सुद्रोगी बुआ, दुनिया चांद पर चले गई लेकिन अब तक तुम बातरूम से बाहरे नहीं की चुकर, बड़ा या चांद वाला, चल ये ले कॉफी पी अरे बुआ, ये क्या, हमारे मकान के सामने ये ट्रक क्यों अगर खड़ा हुआ है ये मकान का निलाम करवान है क्या? अरे नहीं रे पगले, अपने मकान का बगलवला हिस्सा बरसों से खाली पड़ा था सोच रही थी कि पड़ा पड़ा खराब हो जाएगा कौन बार-बार सफाई करवाता रहे, इसलिए वो हिस्सा किराय पे दे दिया बड़े ही अच्छे और शरीफ लोग रहने को आएं तू भी बड़ी बहोली ये बुआ, अरे को शरीफ और अच्छा ही समझती रहती है हज भाज भाज यह ही रहूं यह तो बहुत पुरा ना? बेटी बहुत पुराना लगता है अंदर जाके देखोंगी तो मिलों महल लगेगा अरे वाह जिने हम ढूंटे रहे सारे जहां में वो आकर बस गए मेरे ही मकान में लाला लाला अप ममी ऐसे का देख रहो बई जी कौन साब है आप जी मैं मकान मालिक का बेटा हूँ ममी पूरा घर तो सजा हुआ है फिर हम इतना सामान क्यों ले आए यह तो घर की मालकिन की महरबानी अबिटी बड़ी भली आउरत है पूरा सजा सजाया घर किराया पर दे दिया और यह क्या किया तुम लोगोंने सारा सामान बे धंगे तरीके से रख दिया देखो वो सोफा है ना उसे इधर लेकर आउ इधर लाओ और वो टेबल सेंटर में रख दो अहां वो रेडियोग्राम है ना उसे थोड़ा इधर करो थोड़ा अरे उधर नहीं कितनी बार को हू कुछ समझ में नहीं आता उमावेती तु क्यों वेकार में परिशान हो नहीं डैडी ये लोग कुछ समझते ही नहीं मैं तो तु जाओ आराम कर मैं सब ठीकर नहीं हाँ शैश्री अरे शैश्री डैडी ये फोटो वहां मत लगाए प्लीज वहां नहीं अच्छी लगती क्यों अच्छी नहीं लगती तु चुब रहे और जाए आज़ आज़गो ये फिर तुम लोग ने साइटेबल यहां रख दी कितनी बार कह चुकी हूं यहां मत रखो तुम लोग भेरे हो क्या तु फिर शुरू होगी अपनी जबान बंद रख डैडी ये कबड यहां मत रखवाईये न अच्छा नहीं लगेगा प्लीज तुम लोग चलो चलो न अपना काम करो चलो चलो ये कबड यहां रखो डैडी सुनते ही नहीं है अच्छी बात नहीं है अच्छी बली दिख रेटी हर सुराग बंद करता जा रहा है कम से कम एक सुराग तो छोड़ देता मेरे लिए ममी हां हम लोग वो पुराना वाला मकान इसली छोड़ कर आय थे कि वहां के लोग बंदरों जैसी हरकते करते ते यहां मालूम तो कर लिया ना कि बाजू वाले हिस्से में कोई बंदर बंदर तो नहीं है यह अवास केसी ममी पता नहीं बिली बिली होगी बंदरों से छूटे तो बिल्लियों में फसके अरे बापरे मुझे कॉलिज को देर हो रही है मुझे नाना है बातरूम कहा है ममी मकान के पिछवड है समल के जाना अरे क्या हो रहा है यू ठेर है मैंने क्यों पड़ा है ऐसे वह भूआ कि हमारे जो नए पड़ोसी आया ना उन्हेंने कुछ इलमारी यू खिसका है कि पर नहीं जाना है क्या पता है कितनी देर हो गई अरे बापरे बहुत देर हो गई मैं नहा करा था अरे सुन 15 मिनिट रही नहाया था और फिर से नहाने जाएगा बात यह भूआ कि शास्तों में लिखा है ना कि जब चिपके लिए तो नहाना चीए इसलिए इसलिए जा रहा हुआ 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 है हुआ है हुआ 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 ह आज क्या हो गया इसे? नहने का इरादा नहीं है क्या हम इनकी फिराक में सूख रहे हैं और ये नहने नहीं जाती अजीब मुसीबत है अरे विजय अभी तब तू नहाया नहीं बेटे बुआ आज मेने बहुत सोचा और इस नतीजे पर पहुंचा हूँ कि मैं पानी क्यों जाया करूँ इस देश में बहुत सारे ऐसे हैं जिने पीने के लिए गलास पानी नहीं मिलता और मैं चार बाल्टी पानी नहाने में जाय करता हूँ ये कह की शराफत है बुआ आज मैं पानी के कुर्बानी नहीं दूँगा अपने नहाने की कुर्बानी दे दूँगा कुर्बानी? हा बुआ ये चार बाल्टी पानी बहुत सारे प्यासों की प्यास बुजाएगा कितने उच्छे विजार है तेरे मामी मैं नहाने जा रही हूँ मैं समझ गया भूआ, मैं समझ गया, मैं समझ गया, तुझे मैंने नहने से बहुत ठेस पहुंची है, मैं अपनी कुर्बानी को कुर्बान कर सकता हूँ, लेकिन अपनी भूआ के दिल को ठेस नहीं पहुंचा सकता, नहने जा रहा हूँ अरे मगर मैंने कब कहा कि मुझे दुख पहुचा है हुआ कहने से क्या होता है तेरी शकल से साफ जाहर है कि तुझे कितना दुख पहुचा है और बड़ों को सुख पहुचाना छोडों का धरम है और मैं अपना धरम निभा कर रहूंगा चला मैं अरे अजीव लड़का है गड़ी में तोला गड़ी में माशा त्यासी लीडरों की तरह ब्यान मदलता रहता है हलो हलो अलो इधार अरे इधार क्या हुआ ममे क्या हुआ ममे अरे भोलती क्यों नि क्या हुआ बाथरूम में है न अरे बोलती क्यों नहीं क्या हुआ बाथरूम में ममी बाथ ये है मैं बाथरूम में ना रही थी न तो उस वक्त ऐसी भी क्या बाथ है बोलना उस वक्त तूसरे बाथरूम से एक बहुत बड़ी छिपकली मुझ पर गिर पड़ी ठीक ठीक इतनी सी बाथ के लिए इसना चीछना चलाना तौबा मेरे तो जान ही निकल गई थी कि क्या क्यामत आगी जाब जल्दी से ना आए हुआ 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 है अरें चकर, चकरा तो मैं गया था मेडम अगर आपने चिपकली का भाना करके मेरी जान न बचाई होती तो आपके गणय़ाय și जूतों और लाटों के बादिस Se मेरे हुल्याज बचड़िया हुआ हुआ ह। भी पहें जब भी आपको देखता हुँ तो मेरे मुझे देखकर आपके दिलंए भी कुछ होने लगता है देखे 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 आप हस रही है और हस के बाद टाल रही है बताएव ना चलिए बने चल करना है मेरा मतलब है आप अपने बात्रों में और मैं अपने चलो बेवी विजय। अरे तुन हाने आया था अभी तक कि अएक गंटे से दात ही रगड रहा है। तुनेही जाता तुम्हे जाओ। अरे नहीं भुआ, मैं पांच मिनट की बाद ना लूंगा। पांच विल में क्या होगा रे। अब क्या होगा और क्या नहीं होगा ये मत पूछो मैंने काना में पांच मिनिट की बात ना लूँगा ये भी अजीब लड़का है एक घंटे से ताथ ही रगड रहा है और कुछ पूछो तो कैदा मत पूछो इसका क्या मतलब है अब फजुल की बातों में उलच कर अपने वक्त की जाय करे हो तुम जाओना मैंने काना मैं पांच मिनिट की बात ना लूँगा अब भगवाद अब क्या बेहुद की है अब तक खड़े खड़े दाल की सरा था अब खुरसत से बैटके दाल की सरा था बात ये है बुआ कि अगर मैं खड़े खड़े मांजूगा ना तो थुक दूसी तरफ किरेगा आने जाने वालों पर उड़ेगा इसलिए मैं बैटकर मांज जाता लेकिन तुम परेशान क्यों हो रही हो जाओना बाबा अंदर अरे मुझे मंदिर के लिए देर हो रही है उड़े मैं अफिन आगा है मेरी पियारी पियारी पिए बुआ सिर्स पांच मिनिट और अरे एक देर घंटे से तु पांच मिनिट कर रहा है अभी तक पूरी नहीं होई कैसे अरे बाबा मैं तुमारे के हाँ चड़ता हो प्लीर यह बहर आने का नाम नहीं ले दी, कव आईगी? जब दो प्यार करने वालों की बीच, समाज की दिवार आजाती है, तो बीच में से इंट की दिवार निकाल देनी चाहिए, कैसे लगा मेरा आईडिया? अगर मैं राष्ट्रपती होती, तो तुम्हें इनाम में गोल्ड मेडल जरूर देती हैं really, how cute अउच्छ, दुखता है ना, लेकिन मुझे तु अच्छा लगता है अच्छा क्या करते हूं दूखता है मगर मुझे तु अच्छा लगता है बहुत दुखता है, लंआ साय लाकिता आ bil विजे, तुम चोरों को पकड़ने वाले इंस्पेक्टर ही नहीं हो, बल्के फुद एक चोर हो जिंदेगी में पहली बार चोरी की है, वो भी तुमारे लिए इंस्पेक्टर साफ, इस चुर्म की क्या सजा है, जानते हैं? जानियमन, अपने दिल के कैद खाने में कैद कर लो, उमर कैद की सजा भुगतने के लिए तैयार हूँ बातें तो बड़ी मीठी मीठी करते हैं पहली बड़ कर रहा हूँ, वो भी सिर्फ तुमारे लिए है, अच्छा कसम से, तो फिर शुरू हो जाएं, क्या शुरू हो जाएं, प्यार का खेल, क्या, मेरा मतलब है, प्यार से नहाना शुरू करतें तो जाएं, क्याय झाएं, क्या शुरू भुरू करतें आजा एक होजा मैं तेरी तु मेरा आजा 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 एक होजा तु मेरी में तेरा आजा आजा कर द ढदे कर दो विंध हना दोला में जोह दुझPark करेंगे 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 कुछा एक से था या मत पर रहे हैं ? अ चुँँ छाना चुँँ छानना चुँँ छानना उस्यवी यह जा आं थै किता है अरे मैं मैं शैम्पो लाना पूल गायी थी कोई बात नहीं थोड़ा करीब आओ ना मैं शैंपू लेकर आती हूँ प्लीज जिल्दी आना बस एक मिनिट अभी तक तुम हाई कड़ी हो अरे उमा की शाधी की बात करने जाना है नौ बच चुके जमनादाशी वक्ते बहुत पक्के तुम जानती इस बात को अरे बाबा उमा ना ने गई है वो आजाए तो मैं ना लूँ पांच मिनिट में तयार हो जाओंगे कितनी देर लगती है यह लोग आ गई ना चुकी मेधी नहीं ममी बात रूम में शैंपू नहीं है वही लेने आई थी तेरा कॉलेश है नहीं दैरी तो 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 तेर पहले ममी करना जा जा तूम जा अजा तियो मैं देर हो रही है यह प्लीज बॉल जा बोलू मैं कैसे समझाओं कितनी देर लगा थी शैंपू लेने किसी और शैर गई है क्या अज़स्त आगई मेरी डालिंग आगई है मैं तुम से पूछ रहा हूँ, शैम्पू लेकर आ गई मुझे जावाब दो, नहीं तो मैं चूंटी मारूँगा ठीक है पकड़ लिया राजी संत्य होँ, कहा हो तुम यह क्या होँगा? मेरी तुम जान ही निकल गई, मैं ना रही थी तो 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 उसी मार बातरूम के दूसरे हिस्से से एक हाथ आया और मेरा कांदा पकड़ लिया आपे तुम्हारा कांदा पकड़ लिया कौन है अंगर मुझे सीदा माता बना दे, रमीन फट्जा और मैं अंदर गुज जाओ बाहर निकलता है या करवाता तोड़ दो ठैरिये ठैरिये आप किसे बाहर निकली के लिए कह रही है अंदर मेरा बेटा वीजय नहा रहा है अच्छा तो वो आपका बेटा है आप जानती है उसने कैसी कमीनी हरकत किया क्या किया उसने उससी से जाके पूछिए विजय विजय क्या है अरे यह हमारी किराएदार क्या कह रही है सुनतो कहने दो वुआ मैंने कुछ नहीं किया मैंना मतलब मुझे कुछ नहीं मालूम तो फिर बाहर आ लो आगया चल अब बोलिए आप क्या चिला रही थी आप लोग मेरे बच्चे को आवारा और बबमार समझते हैं तो आपका मतलब है मैं जूट बोल रहे हो मुझे नहीं मालूम यह तो इतना जानती हूँ कि हमारे घर में कोई जूट नहीं बोलता है क्यों आपके बीचे चोरों के चुपके ख़़ा है कुंडेयर मावली सरकों में चेड़ते हैं तू सुथ और यह पुलीस वाला बात्रूम में घुट के चेड़ता है आप खामोश रहे अपनी पती को लगाम लगा कर रखिये अरे इस उमर में भी जवान लड़को पर डोरे डालती है इस बूडी घोडी को देखो और मेरे जवान बेटे को देखो यह राम, तुम चुनते जा रहे हो, और यह केसी केसी बाते कर रही है, कितने साल हुए हमारी शादी को, तुमने मुझे किसी आदमी के साथ बात करते हुए देखा, अरे वा, इसका बेटा बदमाश है, इसने छोट दे रखिये, और इल्दान दूसरों पर लगाती है, अपने किसे हाथ बढ़ा कर उसे चू सकता है, कैसे चू सकता है, जा खुदी जाकर देख लो, दोनों बातरूम के बीच की दीवार में सुरम खौद रखी है, इसने, मैं अब भी खुद जाकर देखती, तुम भी जाओ जी, पिजए, ये क्या हर कते? थू, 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 कितने शरम की बात है, अरे और अउर्तों का भूगा तुमारा ये बेटा, अपनी मा बनदावार के और ने हाठ डालता है, और देखो, बे शरम कैसा ख़ड़ा है, अरे अपनों तो इसे चुल्लिवर भाने में ढूप मन आजाए सर दरसल बात है कि मैं समझा कि दूसरे बात्रूम में आप है इसलिए मैंने क्या कहा? सरी सर मेरा मतलब ना समझा कि आपकी बेटी है इसलिए मैंने हाथ बढ़ाया था मेरी बेटी समझ आ यो रासकल मेरे सामने क्या रहा है कि मेरी बेटी में हाथ डालना चाहता था जिया, प्रेम करते हैं पर्माश, कमीने, जबान पर काब रुक वन्ना मैं घूसे मार-मार करते हैं दाफ तो दूँँगा डेडी डे यह ठीक कह रहें डेडी हाँ डेडी हम दोनों सच मुझ एक दूसरे कुछ आते हैं डेडी पर्माश, कब से चलना है तेरा यह प्रेम का लाटा पर्माश, यह इस तरह नहीं बोलेगी, तुम्हाटों मैं देखती हूँ ते शरम बेहया, तेरी हिम्मत कैसे हुई अपनी जबान से यह बात उगले कैसे पर्माश, तेरा उसका रिष्टा क्या है जबाब दे नहीं तो मैं तेरी जबान काट डालूगी पर्माश, आपने लोगाश, इस से जदा और कुछ नहीं सुनिया तुमने, इसकी आखों का पानी कैसे मर गया है कैसी बेशरमी से हमारे सामने अपने प्यार मुहबबत की बाते कर रही है और वो भी उस लड़के के साथ, जिसकी जात पात हमारी बिरादरी से अलग है और यह एक्टी लड़की का तो गला घोट देना चीए, बात आना चीए के अपनी बसंद का कबड़ खरी सकते हो, जेवर खरी सकते हो, सरीली बना सकती हो लेकिन जिंदीगी का हम सफ़र ढूनने का हग तुमको नहीं है वो हम ढूनेगे और हमारे असुलों के खलाब चलने के कोशिच की तो टांगे तोड़कर अपाइस बनाकर घर के किसी कोने में टाल दूँगा आया समझ में बुआ, मैं छट पर सोने जा रहा हूं बहुत परिशान हूं अच्छा बुआ, सुना तुमने मैं छट पर सोने जा रहा हूं हाँ, हाँ, सुन लिया चिल्दा तक क्यों है चिला कुन रहा अच्छा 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 कुमार एक शरीफ खांदान में पैदा होने वाली बेटी आधी रात को अपने कमरे से बाहर नहीं निगलती मुझे अपनी बेटी से उमीद है वह खांदान की इस दत को बरबाद नहीं होने देगा इस बात को अपने बेटी से सर्फ यही करना है वीजय हाँ वुआ इक गजार बेकार है बेटा उमार नहीं आएगी हाँ वीजय उसके पिता ने अपनी इज़त का वास्ता देकर उसे उपर आने से रोक लिया है अरे अरे उमा बेटी अभी तक कॉफी नहीं पी यह क्या हो गया तुझे रात को खाना भी नहीं खाना इस तरह कब तक रोती रहेगी यह ले कफी पीले और नहाला यह ले मेरी अच्छी बिटी यह ले अरे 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 तुम मुझे इस तरह घूर कर क्या देख रही हो मेरा नाम विजय है और मैं विजय हासिल करके रहूंगा मुझे यह रोना दोना बिल्कुल पसंद नहीं बंद करो यह रोना दोना अब बसो जिम्या स्माइल हरी अ हाँ रोना बंद करो बिल्कुल आ यह हुई ना बात तु मुझे पिज्वाके रहेगा हेलो जमनादाशी मैं जगमोहन बोल रहा हूँ हमने इसी साल उमा की शादी करने का फैसला किया कल बहुत शुब मुरत है आप लड़की देखने आ सकते हैं मैं जी उससे क्या हुद ना मेरा फैसला मेधी बीटी का फैसला हुद सुनिये शादी ब्याद कोई बच्चों का खेल नहीं है हाँ जात पात बिरादरी खानदान सब का खैल रखना पड़ता है सब जानते हैं मैं जात पात का कितनी सक्ती से खैल रखता हूं यहां कल जब आप आए तो शादी के शोब मुरत निकलवा के आएगा सगई हम यहां पक कहा जा रही हूं क्या आप मेरी जबानी सुनना चाहते हैं कि मैं कहा जा रही हूं साबस उटी साबस टेड़ी आपनी फोन पर तो अपना फैसला सुना दिया है अब मैंने भी फैसला कर लिया है मैं उनके घर चा कर हूं पश्तमीज, तुझे ये कहते हुए शरम नी आती है। जान की, ये क्या कर रही है, इस पर हात उठा रही है, इस पर, जानती हुए कौन है, ये मेरी बेटी है। मैं जानता हूँ, इसने प्यार के मामले में जल्दबाजी की, हम लोगों को अधेरे में रखा। लेकिन मैं अपनी बेटी को जानता हूँ, ये शादी के मामले में कोई जाजबाजी नहीं करेंगी, कोई भी कदम उठाने से पहले अपने माबाब की इसत का जुरूर ख्यार रखेंगी, ये लॉट जाएगी, वापस अपने कमरे में चली जाएगी आप ये कहा करते थे, एक लड़की की जिन्दगी के तीन हिससे होते हैं, बच्पन जो माबाब के साहे में गुजरता है, जवानी जो पती के चन्नों में गुजरती है, और बुड़ाबा अपने उलाद के साहरे गुजरता है, और उसके बाद मौत के गोद में चली जाती है बच्पन में गुजर चुकी हूँ डड़ी, अब मुझे जिन्दगी के दूसरे हिस्से में कदम रखने की इजास्त दीजे, मुझे जाने दीजे, प्लीज दाड़ी, मुझे जाने दीजे, ठीक, जिन्दगी में की हुई नसीयते, कभी ऐसा भी रंग दिखाएंगी, मुझ बच्पने का मुझे कोई हुख नहीं है, लेग, जाने से पैसे मेरा एक काम करते हूँ, एक मिनदगी, मैं आपी आपाएंगी अमा, देखे, बच्चा जब पैदाव होता है, तो महबाप उसके मुझे में शकर का पाने डालते हैं, जानती हो क्यों, ये उनकी बन की प्रात्ना होती है, ये बच्चे के आने वाली जिन्दगी, खुशियों की मिठास से बच्चा है, आज तुम्हारी बारी है, तुम, ब कम से कम, ये जहर तो मिला सकती हो, लो बिटी, जिच के जाओ मात, रास्ते में, जब को छोटी मोटी दिवार आ जाती है, तो उजे ठोकर मार के गिरा दिया जाता है, तुम भी इस जहर से, अपने बाप की खानदाने इज़त की दिवार को फिराता हो, मुझसे जादा भाग उसके बाद, जहां जी मैं है चली जाना, और खुश है ना जादी, नहीं जादी, नहीं जादी, ऐसा बत कीजिए का और जादा, बागा जादा जादा हुआ है, तो अपर थे, जहाँ है जाए। कर दो, कॉत्व हम जाए, खुश हमzeniu, कर दो हमागए है? रामो, रामो भाइजा मा देना है बेडी मैं नहीं पीता सरकार घूम जाओ, घूमो मलिक, मलिक, यह क्या है यह क्या है? रामो, भाजी तो मेरे मुलाजम जरूर हो मेरे गुलाम नहीं अरे भाई, ना तार भेजा, ना ट्रंक कॉल किया बेरा खबर के तुम तो सिर्फ इंकम टेक्स वालों की तरफ बच चले है तार तो एक तरफ डेडी मेरे पास तो ट्रंक कॉल करने का भी वक्त नहीं था इसे खुद ही चलाया कोई खास बात है? हाँ, बात तो खास है लेकिन आपको डेटल में बताऊ यह शॉटकट में शॉटकट, शॉटकट शॉटकट यह है डेडी के मैं एक नर्की से प्यार करता हूँ कंगाचुलेशन्स बेटे अरे हम बहुत शुश हुए प्रेम करना तो हमारे घराने का असूल है तुम्हाई दादाजी ने तुम्हाई दादी के साथ प्रेम किया था और शादी कर लिए वैसे हमारे पिदाजी ने किया हमने भी तुम्हें मा के साथ इश्क किया और शादी कर ली, शाबाज बेटे, तुमने हमारे घराने का अरसूल कायम रखा, तैंक यू डैडी, तैंक यू बच्चा हो, नहीं डैडी, आप मेरा मतलब नहीं समझे, वो जरा पुराने ख्यालात के हैं, उनकी नजर में इश्क, प्यार, महबद, बुरी चीज है, जुर्म है, लेकिन डैडी, तुम बुड़े की फिकर मत करो, तुम फारण जाओ, लड़की को यहां लेकर आओ, मैं अधिकी, तो क्या उनकी मान मर्यादा मिट कही, लेकिन दैडी वो जमाना और था, वो भगवान श्री कृष्ण थे, अरे तो हम भी तो प्रेम कृष्ण है, आहां, लेकिन कुछ फॉर्मेलेटिस का दहन तो रखना पड़ेगा यह नहीं, प्लीज, एक बार मेरे लिए उनसे चला, अब उमा केसी है, अब मैं तुझे क्या पताओं बटा, जो नहीं होना था, वो हो गया, अब तो भगवानी उसकी रक्षा करे, आपकी बेटी ने जो जहर पिया है, वो मामुली नहीं है, वो जान लेवा है, आपको कुछ पेपरों पर सायन करने पड़ेंगे, ताके ह दोक्टर, इंजेक्शन, क्विक, ये लिजी, आप कौन है, बाहर जाएगे, मैंने कहा ना बाहर जाएगे, आप मुझे डिस्टम मत कीजिए, बाहर जाएगे, आउट बेटा, अब कैसी तब्यत है, उमा की, वो जहर पिला कर पूछ रही है, अब कैसी तब्यत है, अगर उमा को कुछ हो गया ना, तो फिर मैं भूल जाओगा कि मैं इंसान हूँ, जानवर बन जाओगा, वैशी बन जाओगा, तो क्या घर होगे, मा डालोगे, तुम समझते हो, हमारे दिल में अपनी बेटी के लिए कोई प्यार नहीं, कोई चाहत थी, तुम समझते हो, हम इंसान नहीं जानवर है, जगमोन जी, इस भी अपनी बेटी से प्रेम करता है, उसके लिए अपनी जान देता है, उसकी जान लेवा नहीं बनता, मैं भी उमा को दुछ्वन नही मैंने सिर्व इतना काहा था, कि मैं इस शादी के लिए तयार नहीं, और अगर वो अपनी सिद्पी अड़ी रही, तो मैं जहर भी का आत्मात तैकर लूँगा, मैंने उसे जहर भी की खुछ कुछी करने के लिए नहीं कहा, वाव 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 वाव, इसे कहते हैं कि में पूछता हूं कि आपको हमारे खानदान के साधी रिष्टा जोड़ने में क्या इतराज है क्या हित्राज है आज तक हमारे खानदान में किसी ने जाद बेराजी से बाद शादी नहीं की मुद्धों से चले हैं और सुनों को माय कैसे तोड़ सकता है आज तोड़ दीजी जगमुन जी शादी व्या एक नेक काम है एक पवित्र रिष्टा है जो एक मर्द और और अरत के बीच होता है ना ये जाद पात का खेल है और ना धरम मजब की रुकावतों से रुक सकता है व आपकी ब्रादरी का है आपके धरम का है जी नहीं है वो एक इंसान है ये वो एक इंसान है और जिन्दकी में बहुत से ऐसे मुकाम है जहामें वो सब बाते भुला कर इंसानियत का रिष्टा अपनाना पड़ता है ये आप लोग किस लिए बहस कर रहे है उदर किसी की जान है जिसकी जान आपके उस जान के साथ जुड़ी हुई है लक्सा मेरी बेटी कैसी है अब वो खत्रेते बिलकुल बाहर है आप बेफिकर रहे हैं आल दे बेस्ट भगवान तेरा लाख लाख शुग है तुने हमारा साथ दिया वाज जग्मोन जी आज तो भगवान ने आपका साथ दे दिया लेकिन कल अगर आपने भी बेटी की मर्जी का साथ नहीं दिया तो क्या गरंटी है कि वो फिर से तुन खुदकुशी नहीं करेगी जी मिस्टर जग्मोन मैं ठीक कह रहा हूँ आप मेरे बेटे को अपनी बेटी से आलक तो रख सकते हैं लेकिन अपनी बेटी को जाहर की बोतल से आलक नहीं रख सकेंगे इनकी बातों को गलत मत समझें लेकिन जरा सोची है अपनी बेटी की बली चड़ा कर आप करना क्या चाहते हैं अपने अहंकार को जिन्दा रखना चाहते हैं या अपनी जिद को बस बैच बस बहुत उच्छा आए मैं अपनी बेटी की सिंदगी के लिए अपने विचारों अपने आदर्सों को गुर्बान करतूगा यह चाहती जरूर हो की अरे यह क्या कर रहे हो मुझे मत छिड़ो अब यह काहे किला जाने मन हमको आज प्यार करने का लाइसेन मिल गया प्यार करने का लाइसेन मिल गया दुनिया है लगपती हम है पतनी पती हार अपना भी चक कर चल गया प्यार करने का लाइसेन मिल गया प्यार करने का लाइसेन मिल गया प्यार करने के लाइसेन मिल गयार करने का भी उल ऌुञ्प्या वाइसेन मिल ठाफ वापार करने काς!" कि अपने वादों को अब तूनी बादे जरा आखे आखों मिला सारी अरवान चाल जब होती ही परदा खुल गया त्यार करने का लाइसेंस मिल गया शाही होती ही परदा खुल गया त्यार करने का लाइसेंस मिल गया हाहा झाहा हाहा हाहा तुल हुआ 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 है बता है आपत की फढ़ी या मिले नीच जन कहँ और अ реш इस प्यार करने का नाय शाय मिल गया त्यार करने का नाय सेम मिल गया अब ये कहे लाच मिल गया डादी डारी मुझे एक बर्याँ चाहिए ीचैक मुझे कोई अतराज नहीं अपनी मम्मी से को क्या पाज कर रहा है आप गुर्मानी सार अभी आपको अपने आफिस में बुलाया है ठीक है तुम जलो में आता हूं ओके सार बेजये हमारे डिपार्टमेंट को नास है तुम जैसे बाहदर इंसान में पुलीस की वर्दी को अपना है हाला कि तुम्हारे पास दी हुई पुर्खों की क्रोड़ रुपे के जादाद भी है और तुम्हें नौकरी करने की कोई दूरूद में लेकिन तुम्हारे अंदर देश भक्ती का जजबा हम उसकी बहुत कदर करने है और फिर तुमने बामबे एहमदाबाद हाईवे रोड प वहाँ पर एक बहुत बड़ा गैंग है जो दिन दहाड़े लोगों को लूटते हैं और ओरतों की इजब भी लूट लेते हैं इस कतलो खून लूट मार और गुंडागरदी को रूखने के लिए पुलीस डिपार्टमेट ने हर तरह से कोशिश की लेकर उनकी हर कोशिश ना करता हूं बलके वादा करता हूं कि जब तक मैं इन मुझरिम को गिरफता करके फांसी के फंदे तक न पहुचातूं तब तक जिंदगी का हर सुख, चैन, आराम मेरे लिए हराम हैं आएम रिली प्रवड अग्यु बड़ अजिसमें तमाम मुझरिमों के रिकॉर्ट हैं वि कॉल वादा प्रवड गहां तक प्रवड शादिना आएमध येव सब्सक्राइब अचा दिनो अचा दिनो वह त्टाइब अच्छा दिनो मेरे याँ अचा दिनो एम ए एस डबल टू डबल था दबल थ्री चल यार कब से बगबग कर रहा हूं एक चॉकलेट भी नी खाया गला सुग्या अच्छा मासर दो फैसर देना तुल्हा जी आप हमारी सहीली का सब अच्छी तनह खायाल रखिएगा पर आप इने छोड़ेंगा तो मैं इनका ख्याल रखूंगा कि एक गम सुपरक्लास वोटा को है कि मिलक ना वा आप्सर दोसो साथ हुपय दोसो साथ हुपय जी अब हम लोग को बेठे हुए है जल्दी कीजिये आतो जागी जल्दी कीजिये उटोब उटोब कि अंकल पहले तो तुम रोज अपने पिताजी के साथ शादी के लिए जगड़ा करते थे अगर मेरी शिलाशे शादी नहीं हुई तो मैं यह कर दूँगा, मैं वो कर दूँगा अब तो शादी हो गई, अब क्या करोगे? तो क्या बक्वास कर रहा है? अरे, इसमें बक्वास की क्या पास है? बताओ ना शादी के बाद क्या करोगे? सुनो, शादी तो हो गई, अब हम क्या करेंगे? तुम चुप रहो जी, और लोग बैठे विए हैं, शर्म नहीं हो मैं आपसे एक सवाल पुछा हूँ, चवाब दोगे? पूछो मान लो, कि भगवान आपके सामने आचा है, और पूछे, मांग बालग क्या मांगता है? तो तुम क्या मांगोगे? चलो, तुम बताओ, तुम क्या मांगोगे? मैं तो यही मांगूँगा, कि मुझे दुनिया का सबसे मालदार अद्मी बना दे मालदार? तुम तो अभी पढ़ते हो, दौलत मांगोगे, जानते हो, अगर मैं तुम्हारी जगे रहता, तो भगवान से क्या मांगता? क्या मंगते? मैं भगवान से मांगता, हे भगवान, मुझे अकल दे, बुद्धी दे एक दम बराबर, जिसके पास जोचिज नहीं होती है, वो भगवान से वह ही मांगता है, हे ना अकर? अड़े अड़े ये क्यों क्या? अचूक्ट एम भी एफ जो को कि इट प्रीकरव वियू आपिर आप आप दोग में इन्स्वेक्टर साहब इन्स्वेक्टर शाप, इन्सिए लोगों ने मिरी आंकों के सामने मेरी भी मी की इज़त रूट कर इसे चाकू मार मार कर जान से बार डाला उसके बहते हुए खून से ऐसे हजसकर हाथ रंग रहते हैं, ऐसे ये खून नहीं, किसी बहती हुए नाली का पानी है इंस्पेक्टर साहब, पानी है। इंस्पेक्टर साहब, उन लोगों ने हमरा सब कुछ लूट लिया, मेरा एक ही एक बेठा उसे भी मा डाला। मेरी बहु जिसके गले में हल्दी लगा मंगल सूर्थ रभी सूक ने भी नपाया था कि उन जालिमों ने उस पमित्र धागे को नोच डाला इससे विध्वा कर दिया इसकी जदलूटली इंस्पेक्टर साफ मैं पूछता हूँ उन जालिमों को रोकने वाला कोई नहीं यह देश गुंडों और लुटेरों से हार गया है इस अंसार में मेरे पिता के सिवाही मेरा कोई नहीं है और आज उन लोगोंने मेरे पिता को मार डाला इसकी जालिए पुकारते रहे पर मैं उन लोगों के आवच के जाल में फसी दी इसकी आप बेसे कोई उन गुंडों का हुलिया बता सकता है इसकी इसकी जारों गुंडे सड़क पर यूपड़े हुए थे जैसे एक्सिडेट में बिहोश हो गया हूँ हम लोगों ने इंसानियत की खातिर उनकी मदद करनी चाहिए मगर वो जो हम पहुंचे वोट खड़े और हमारी बर्भाद ही कार दी इंस्पेक्टर साहब हमारी डार और गब्राहट के मारे ऐसी हालत होगी ऐसी हालत में उन गुंडों की शकल उनका हुलिया कैसे बता सकते ह है इंस्पेक्टर साहब ऐसादमीं के कोट का बटन है जिसने मेरे इससद लोटी इससे इलावे को चीज फैसे उन मुझे मालो में एक पिल्टी बता जल्दी बता जब बस ना रहे थे तो हमारी बस एक जगा रोकी और सब लोग चाहे नाचते के लिए होटल में गयो और मैं उस वक्त पापरी कितनी बारानक अंगोटी है चल चल टोकलेट ले और भाग यहां से अलो टोनी मैं रंगा हाँ हाँ मैं बोल रहा हूं बारातियों से भरी हुई एक बस पूरे पांच लाग की तिजोरी है अब है नमबर रोटकर MTS 2223 तुमारी बताईव इस अंगोठी को मैं उनकी मौत की जंजीर बनातूंगा मैं इन बे गुनाओं की जिंदगी तो नहीं लोडा सकता लेकिन इनका खुन जो बाहा है इन बहनों की इसर जो लूटी है उसकी कीमत धर वसुल करूँगा अशारी से बुनना नहीं समझे और कुछ कलबर हो तो मुझे इन फॉर्म कर देना और कुछ अब तुम चलो ओके अलो 546484 क्या बात करते हुँआ अबे रंगा कभी नहीं चुकता क्या चाहिए साहब King size gold flag single या double single okay और क्या चाहिए मुझे तू चाहिए अच्छा अब साफ साफ बता वरनाद दाड़ी को एक एक बाल और बाल के बाद खाल उखाड़कर दूप में उल्टा लटका दूँआ मैं तुझसे एक बार फिर पुछता हूँ बता मुझे मालूम नहीं get up come here you swain बता किसको फोन कर रहा था किसी को नहीं मैं अच्छी तरह जानता हूँ तू किसको फोन कर रहा था मैं यह भी जानता हूँ कि तू खबरी का काम करता है अब बता दे किसको फोन कर रहा था एक बार अपन बोला ना किसी को फोन नहीं करता था साइब बार बार पुछेगा तो तुम्हारे लिए अच्छा नहीं होगा साइब अच्छा नहीं होगा नहीं होगा नहीं होगा बजब वेगा अट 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 I'm sorry Excuse me Inspector I'm Advocate Ghaswala M.A.L.L.B यह मेरे क्लाइंट है मैं इनका वकील हूँ मैं इनको जमानत पर छुडवाने आया हूँ यह कमीना तुम्हारा क्लाइंट है Excuse me यह कमीना नहीं यह मेरा क्लाइंट है यह तुम्हारा क्लाइंट होगा लेकिन इस वक्ति मेरा मुजरिम है Inspector Excuse me यह मुजरिम है यह नहीं इसका फैसला अदालत करेगी तुम नहीं तुम्हारे इस क्लाइंट का हाइवे के कातिल और लुटेरों की गैंक के साथ संबंद है Advocate घास वाला Excuse me Inspector लुटेरों से इसका संबंद है यह यह अदालत में साबित करना और साबित करने के बाद सजा देने का काम भी अदालत का है तुम्हारा नहीं Excuse me Inspector तुमको shortcut मार रहा हो साबित कुछ हुआ नहीं रपिटाई शुरू कर दी तुमको इसको हाथ लगाने का कोई हक नहीं तुम्हारी यह हरकत इंस्पेक्टर तुम्हारी वर्दी में गडबड पैदा कर सकती है तुम्हारे फीते कम करवा सकती है Excuse me Mr. घासवाला तुम अपने काबियत और कानून की जानकरी का गलत इस्तेमाल कर रहे हो चंद रुपयों की खातिर अपनी डिगरी अपनी तालिम को निलाम कर रहे हो कानून का गलत इस्तेमाल करके एक खुनी लुटेरी की तरफदारी कर रहे हो तुम्हें शर्म आने चाहिए Excuse me Inspector भूख न लगे तो रोटी का मजा ही क्या है इसी तरह कानूनी कारवाई नहीं हो तो कानून का फाइदा क्या जुर्म नहीं होंगे तो अदालते बंद हो जाएंगी वकील भीक मांगते फिरेंगे पुलिस स्टेशनों पे ताले लग जाएंगे और पुलिस वाले मजबूर होकर चोरियां शुरू कर देंगे Excuse me Look mister You look at me inspector तुम इसे जमानत पे छोड़ते हो या नहीं मैं इसे छोड़ने पर रजामंद नहीं हूँ तुम रजामंद हो या नहीं इसकी मुझे पढ़वा नहीं है मगर अदालत ने अपनी रजामंदी का हुकम दे दिया है तुम्हे इसे छोड़ना ही होगा Excuse me ठीक है तुम इसे आज सिर्फ यहां से ले जा सकते हो माचिस की एक तिली से पूरी गास जिल जाती है मिस्टर घास वाला Excuse me Inspector तुम्हारा नाम मिस्टर माचिस वाला होना चाहिए था क्योंकि जिस तरह तुमने घास वाले का सही इस्तेमाल किया है आज तक कोई नहीं कर सका इसलिए मैं तुम्हारी इज़त करता हूँ ठीक है देखते हैं माचिस घास को जलाती है या घास माचिस को कल अडालत में Excuse me यू अनर कई मासुम बच्चे कतल कर दिये गए कई माओं को खून में नहला दिया गया नए बिहता जोड़े सुहागराद मनाने से पहले मौत की आगोज में सुला दिये गए ये कतले हम अब भी जा रही है वो जालिम कातिल लुटे रहे हर रोज डाके कतल खून करते हैं पसाब बचकर निकल जाते हैं उन जालिमों का एक साथ ये खबरी है रंगा ये रंगा उने खबरे देता है और वो बडले में उसे कमिशन देती है ये उनके जुर्म में बरावर का शरीक है इसलिए मैं हदारा से दर्खौस करता हूँ किसे सक्स सक्स सदा दी जाए ताके एक बार इसके साथियों के कदम भी डग मगा जाएं और वो दोवारा जुर्म करने से पहले हजार बार सोचने पर मजबूर है Excuse me your honor My dear inspector तुम्हारे जैसा सच्चा इमांदार और इंसाफपसंद inspector पूरे पुलिश डिपार्टमेंट के लिए एक बेशकीमती हीरा है और ऐसे हीरे को जजबात की आग में भड़कना नहीं चाहिए वरना वो तलक जाएगा इससे न सिर्फ पुलिश डिपार्टमेंट का बलकि सारे देश का नुखसान होगा इसलिए Excuse me inspector अपने मन में भड़कती हुई जजबात की आग पर काबू रखो और ठंडे दिल से मेरे सवालों का जवाब दो तुमने अभी अभी जजबात में चिल्ला चिल्ला कर कहा कि मेरे क्लाइंट रंगा का उन कातिलों उन लूटेरों से गहरा तालुक है गहरा संबंध है Excuse me inspector क्या ये गहरा तालुक ये गहरा संबंध तुमने अपनी आँखों से देखा है नहीं पट को कट करो और जट से मेरे सवालों का जवाब दो Excuse me तुमने अपने बयान में ये लिखा है कि रंगा ने उन कातिलों को फोन किया तो क्या तुमने रंगा को फोन करते हुए देखा था है नहीं लेकिन ओ अब बट से लेकिन पर आ गए Excuse me inspector ये बट लेकिन किन्तु परंतु इनसे काम नहीं चलेगा सीधे point पर आओ तुमने अपनी आखों से ये तालुक ये संबंध देखा है या नहीं जी नहीं मैंने देखा Thank you Excuse me your honor, please note this point कि नहीं देखा Your honor ये सच है कि मैंने उसे फोन करते हुए अपनी आखों से नहीं देखा लेकिन उसे देखने वाला एक चश्मदीद गवा मेरे पास है चश्मदीद गवा कौन है ये गवा Raju एक दस साल का लड़का Excuse me your honor मैं इस दस साल के लड़के से चंद सवालात करने की इजाज़त चाहता हूँ इजाज़त है Thank you sir Thank you Raju हाजिर हो Raju हाजिर हो Raju हाजिर हो तो आप है वो चश्मदीद गवा जी हाँ Excuse me आप इतने चोटे हैं कि आप सही ढंग से मेरे सवालों का जवाब दे सकेंगे अगर आप सही ढंग से सवाल पूछेंगे तो आप सही ढंग से जवाब भी देंगे Excuse me आपका नाम क्या है वकीर साथ आप भेरे है क्या क्यों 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 अभी तीन मर्दबा मेरा नाम पुकार हो गया राजू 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 आपने सुना नहीं चलो मान लिया कि तुम्हारा नाम राजू है Good ये टेलिफोन किसने किया था उस भायनक विलन रंगा नहीं Excuse me तुमको कैसे मालूम पड़ा कि रंगा विलन है अरे आपको वकिल किसम बनाया परिक्षा में खुद बैढ़े था कि किसी और को बिढ़ा था Excuse me Objection Your Honor आप वीरो और विलन में फ़रक नहीं समझते Your Honor ये ब्लेड की साइज का लड़का मेरी हिजदत के टुकला टुकला कर रहा है Excuse me आप बाते ही ऐसी करते हैं ऐसी भायनक दाड़ी और मूच सिर्फ विलन लोग ही रखते हैं आप तभी फिल्में नहीं देखते हैं फिल्में तो बहुत देखता हूं मगर जिस फिल्म की कहानी तुम यहां सुना रहे हो उसमें तुमको कैसे मालूम पड़ा की विलन का नाम रंगा है Excuse me क्या तुमने उससे नाम पूछा था उससे बाते की थी ची-ची-ची-ची-ची कोई भी शरीफ आदमी जिसमें जराभी अक्कल होना वह ऐसे लुच्च लफंग से बातें ने करते क्या मतलब मैंने उससे बाते की मैं उसके बचाव के लिए लड़ रहा हूं तो क्या मैं लुच्च लफंगा बेवकूफ हो यह तो मुझे नहीं मालू यह तो मैं आपकी पत्नी से ही पुछके बताऊं लुग कोई बात नहीं पच्चू मेरा अगला सवाल तुमको पतक है चारोखाने चित कर देगा तो आजा मैदन में मुकाबले के लिए तेयार ही ओके राजू मिस्टर राजू एक्स्क्यूज मी मिस्टर राजू येस तुमने कहा था कि तुमने रंगा को फोन पर बातचीत करते हुए देखा तो तुम बता सकते हो उसने फोन पर क्या बात की क्यों नहीं उसने कहा मैं रंगा बोल रहा हूँ एक शादी की बस से पांच लाग किती जोरी हाथ लग सकती है पस समर नोट करो MTS 2233 और तुमने कैसे अंदादा लगाया कि उसने फोन पर जो ख़बर दी वो मुझरिमों को ही थी वाकिन साथ यह आपका पहला केस है एक्स्क्यूज मी हजारों केस लट चुका हूँ तो बिचारे सब केसा फासी पे लटक चुके हूँ एक्स्क्यूज मी क्या तुमने रंगा को फोन करते हुए अपनी आखों से देखा था फिर वही बस मैंने एक बार के दिया कि मैंने रंगा को मेरे इन ही दो आखों से देखा था उस टेलिफोन का रंग क्या था याद है बोलो नहीं उसका नंबर क्या था याद है नहीं नहीं वो उसने किस हाथ से घुमाया था ये याद है याद नहीं तुमको टेलिफोन का रंग याद नहीं है नंबर याद नहीं है तुमको ये भी याद नहीं है कि उसने किस हाथ से घुमाया था उसके बावजूद तुम दावा करते हो कि तुमने रंगा को टेलिफोन करते अब टेलेफोन का रंग क्या है नंबर क्या है यह सब याद लगने कोई जरुवत नहीं एक्सक्यूज में मिस्टर राजू जरुवत है और अभी मालूम पढ़ जाएगा एक्सक्यूज में तुमने कहा कि तुमने रंगा को देखा है वो देखने में कैसा था एकदम भयानक उसकी बड़ी-बड़ी मुचे है और घनी घुंगराली दारी जैसे हप्षियों के बाल होते है न और वो गोल काला चस्मा लगाता है और उसके बाल भी घुंगराली है अगर दुबारा तुम्हारे सामने आ जाए तो क्या तुम उसको पैचान लोगे बिलकुल मैं अदालत से दर्खास करता हूं कि उसको कठेरे में पेश करने की इजाज़त दी जा इजाज़त है इजाज़त है यही रंगा है ना तो अब वो देखो बताओ यह कौन है यह रंगा है एक्सक्यूज भी पहले तुमने कहा कि वो रंगा है कलती हो गई सर लेकिन यही रंगा है यही रंगा है तो फिर वो कौन है अब बताओ इन टीनों में से रंगा कौन है सुरी सर ये दूने रंगा नहीं असली रंगा ये है ये भी रंगा है वो भी रंगा है वो भी रंगा है जो दाली मुच बढ़ा ले वो रंगा है एक्सक्यूज मेजर ओनर मेरे बाल भी घूंगरा ले है मैं भी दाली मुचे बढ़ा लो तो मैं भी रंगा हूँ Excuse me Mr. Raju असल बात तो यह है कि तुमने रंगा को देखा ही नहीं तुम वही कह रहे हो जो इंस्पेक्टर ने तुमको सिखाया है तुम्हारा जूट पकड़ा गया तुम्हारी चोरी पकड़ी गई Excuse me Your Honor तुम्हार डिफेंस लोयर एक चोटे से मासून बच्चे को लजाने की कोशिश कर रहे है यह बच्चा यह गवाई देने आया है एक्जैमिनेशन नहीं Mr. घासवाला गवाई की उमर का ख्याल करते हुए अपने सवालाद जरा काईदे और नर्मी से पूचिए एक्स्क्यूज में यो ओनर एक्स्क्यूज में राजू बेटे इन तीनों में से असली रंगा कौन है बता सकते हो हाँ याद आया क्या इसके उंगली में खुपड़ी वाली अंगोटी होगी वही असली रंगा है इन्हें अपने हाथ दिखाने के लिए कहिए ओके एक्स्क्यूज में तीनों रंगाओं आपने अपने हाथ दिखाईए एक्स्क्यूज में राजु बेटे अब बताओ इन तीनों में से असली रंगा कौन है जी जी मुझे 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 एक्स्क्यूज में यो ओनर वो बच जो लूटी गई थी जिसमें बहुत से मुसाफिर थे कुछ बच भी गए उन बचने वालों में सिर्फ यही एक 10 साल का लड़का है जो कहता है कि उसने मेरे क्लाइंट रंगा को फोन करते हुए देखा ताजुब की बात और इससे भी बढ़कर ताजुब की बात तो यह है यूर ओनर कि यह इनका गवाह असली रंगा को पहचान नहीं पा रहा है एक्स्क्यूज में यूर ओनर इसलिए मैं अदालत से दर्खास करता हूँ कि सिर्फ शक की बुनियात पर मेरे मुवक्ल को सजा न देते हुए अदालत रंगा को बेकसूर करार दे और उसे रिहा कर दे एक्स्क्यूज में यूर ओनर इसलिए मुल्जिम रंगा जिसे डकैती और कतल करने वालों के साथ होने के शक्त में गृफ्टार करके इस अदालत में पेश किया गया है लेकिन प्रोसिक्यूशन इसके खिराफ कोई ठोज सबूत पेश नहीं कर सकता और प्रोसिक्यूशन ने जो एक वाहिद गवा पेश किया है वो भी रंगा को ठीक तरह से पैचान नहीं सकता इसलिए अदालत इस नतीजे पर पहुंची है कि रंगा को महस्चकी बुर्याद पर गृफ्टार किया लिया है इसलिए अदालत रंगा को बेकसूर मानते हुए इस मुकदमे से बरी करती है एक्सक्यूज मी इंस्पेक्टर दैं और बलड़ी इस्क्यूज़स गवाज सबूत अगर अदालतों में कानून और अदालतों के बल पर फैसला करते रहेंगे तो खूट गटे कटेरे में नाटक चलते रहेंगे मुझरम खुले हम जुर्म करते रहेंगे तो फिर पुलीस क तो तो इसके लिए मुझपर क्यों बिगरते हो तुम पर क्या मैं सारी दुनिया पर बिगड़ रहा हूं मैंने अपनी जान की बाजी लगा कर उस गुंडे बदमाश को गिरफतार किया उसे अदालत में पेश किया लेकिन उस चालबाद वकील ने अदालत के कमरे को स्टेज बना कर ड्रामा किया कानून के शब्द को और उसके दाव पेश से खेल कर उस मुझ्यूम को साब बचा कर ले गया लानत भीजो उस्पन, तुम्हारी नौकरी ऐसी है ऐसे लोगों से सुभा शाम तुम्हारा वास्ता पड़ेगा, छोड़ा ला उन्हें छोड़ दूँ, उन्हें छोड़ दूँ जो हर रोस सुसाइटी का नुक्सान कर रहे है यह जहरीले सांप है उमा और तुम कहते हैं कि मैं उन्हें छोड़ कर खामुश बैठ जाओं आखेलाल विख्रेवाल तुम्हार दिलागे का नुक्सान कर रहे है आखेलाल विख्रेवाल तुम्हार दिलागे का नुक्सान कर रहे है हुम्हार अखें सुम्हार झायां सुम्हार शके खाम्हा想 मुझे दर्स न मर जाओं मैं तुमने भी आफिरी नजर आएक धर जाओं मैं बोलो जान मेहरवान अरे बोलो जान मेहरवान तुझी छुपे देख को आखे लान पिखिरे बाल सुनसा घर से लागे को तर्टे कोन बदे कोन इंसे मघर भोले कोन आखे लान पिखिरे बाल सुनसा घर से लागे कोन आखे लाओे लाओे कर दो एकान पिखिरे लाओे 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 अरजब लाओे एपिए आप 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 हुआ पूर्पली एप आप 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 है है सुनो ना सुन लो जहराशी शाग कहें बंदख्र ली लखती हूँ सुन लो जहराशी शाग कहें बंदख्र लेकती इसने थाल दिल जाए तिर भी नहीं लगते हूं आए प्यार बार बार मुझको हाए छेड़े कौन आए प्यार बार बार मुझको हाए छेड़े कौन आपके लाण फिक्रे बाल कुम सागर सिला के कौन इह तो क्या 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 खबर लाया है जानी क्या खुश्खबरी लाया हो इसके बदले हमादा लुटा हुआ माल और इस शेयर के आदी लड़कियां तुम्हें इनाम में देते हैं अब अपने कलेजी की आख को मैं उस इंस्पेक्टर के खुन से बजाओंगा बड़े तुम अकेले नहीं जाओगे हम लोग सब साथ में मिलकर धाई इंसानों के खानदान को शांदार तरीके से उपर पहुचा देंगे हेहे ओमा बाहर जाते वक्त ताला ठीस नहीं लगाय था लगाय था दो तीन बार खेच के भी देखा था चलो अखर हमा था प्राओंग था भुष अब करह दो थाओंग थाओंग प्रषबस ऑर भाँंग हुआ है कि का है यह तो मामूली सा नमुना है अगर दोबारा हमें गिरफतार करने की कोशिश की तो ऐसी अंगिनद लाशे तुम्हें लटकते हुई नजर आएंगे उसमें तुम्हारी बेवी और बच्ची की भी लाश हो सकती है क्या सब्दार और क्यों हराम के कमाई गिन रहा कमीने इस पाप की तीजोरी में कितने जुम जमा कर रखें कभी वो भी गिने हैं पाप फुन जुर्म गुना ये गिनना साधू का काम है और रंगा साधू नहीं है इंस्पेक्टर पता उस बच्चे को किस ने मारा मुझे नहीं मालूम रंगा के वकील ने तुम्हारे खिलाफ मुकादमा दायर किया है कि तुमने जान बूच कर प्लान बना कर उसका खून किया है इस मौमले की च्छान मिन के लिए डिपार्टमन ने एक इंकुरी कमिशन बे कायम किया है जब तक उस कमिशन की रिपोर्ट नहीं आ जाती तो मैं अपने ओदे से सिस्पेंट किया जाता है I'm really sorry Sir, मेरी रंगा से कोई जाती दुश्मनी तो थी नहीं जो मैं उसका जान बुच कर खून करता मैं उससे सच और गलवानी कोशिच कर रहा था कानून की नजरों में तुम्हारे इस बयान की कोई कीवद था पुलीस अफसर का काम है कि वो मुझरिम को ग्रिफतार करें और उसे अधालक तक लिया है किसी से सच अगलवाने के लिए उसको सजा देने के लिए उसका कोई हक में वा सुआब वा हम सिर्फ मुझरिम को ग्रिफतार कर सकते हैं उनसे सच नहीं उगलवा सकते रिखने क्योंकि कानूने हम प्र बंदीशा जाल रखिया была तो पिर जुम कैसे खतम उंगी इससाफ की जित कीशे होगी सच जिंदा कैसे रहेगी एक इंसान के तौर पर मैं तुम्हारे जजबास समझता हूं भी छह लेकिन एक पुलीस आफसर की हैसी से मैं मजबूर हूँ I have to suspend you and I'm very sorry for that Thank you sir Thank you very much Daddy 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 आपकी कार बहुत अच्छी है Thank you very much इधर आओ यह खिलोने किसे दिया एक अंकल ने दिया तेरे पास अपने खिलोने नहीं यह जो किसी से भी खिलोने ले लेती है अभी यह क्या मुसीबत है बाहर का गुस्सा बच्ची पर क्यो उतार रहे हो तो क्या करो इसके बस अपने खिलोने नहीं है क्या यह रहाचल देख आजमी ने इसे खिलो ना दिया यह उठा गर घर ले आई आप इने तो मेरे लिए बेजा था मैंने किसे ने का तुम से वाकले इपाले आपलेँ करे अ 4 आप सुड़ है यह सब क्या है अगर अगर एक पाल भी तेर हो गई होती है तो हम सब के टुकड़े हो गए होती है पता नहीं वो कौन सालिम है जो मेरी बच्ची की जान लेना चाहता है सुनिये मैं पिंकी को उसके स्कूल ठोड़कर आती हूँ ठीक चलो चलो बीटो बाई लड़ी बाई ठेरो मा आप बेटा बाहर आज़ा अरे इसके स्कूल को देर हो रही है यह स्कूल ले जाएगी आओ क्यों तिर्फ यही नहीं तुम भी गए नहीं जाओगी अरे लेकिन मैं तेखो मा मैं किसी काम से बाहर जा रहा हूँ जब तक मैं वापस ना लोटू हूँ तुम दर्वाजा अंदर से बंदी रखना और तब तक मत खुलना जब तक तक तुम्हें यकीन हो जाए कि वो कुछ जान पेच्छनवाला है या मैं हूँ ठीक है चलो झारी यारीष habits उनओर तक मैं है उन्हें है वैजी वह रहा हुरा जाह हुरा हुरां गोक्नारी MIKE इंपक तने हैं लेकिन है हीीגם मैं कि जाओक मैं बसुम्हें है जा जाग आवमान और ंवाता है कि वहाला आlen यार इंजल ने पाहते हैंле मैं दोआ आपको दोनारी सुम्हें ह कौन कौन है कौन है मैं हूँ मन दर्मादा खोलो मेरी तो जान ही निकल गई थी तुम मुझे इस तरह डराया मत करो मैंने का डराया तुम्हे डराया नहीं तो और क्या अभी अभी बाहर गये थे और फॉरण वापस आ गये और जोर जोर से घंटी बजाय जा रहे हूँ ऐसा लगा जैसे कोई बं लिये भार खड़ा है मैं तरवाजा खोलूंगे और वो अंदर फेक देगा उमा मेरा भी तुम दोनों को अकेले छोड़कर जाने को जी नहीं चाहा नजाने शैतन में केसी केसी खैल पैदा होने लगी और मैं फॉरण गवरा कर वापस लोटाया पिंकी और पिंकी क्या है? विजे, मुझे दर लग रहा है, कहीं वो लोग तो मेरी बच्ची को उठा कर नहीं ले गए, कल खिलोने में बम लगा कर मेरी बच्ची को मारना चाहते थे, आज, आज मेरी बच्ची को उठा कर ले गए, मेरी बच्ची का क्या होगा, विजे, मेरी बच्ची का क्या होगा, वि हाई बदमाश तु यहाँ चुपी बैठी है और हम तुझे धून धून कर थक गए तुने तो हमरे जानी ले ले लेती देखा तुम दोनों को कैसे फसाया बदमाश करी की चु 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 बै वो वो इंस्पेक्टर बज गया अब आरे प्लान की तो मा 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 मैन परक्षय उड़ेगा क्या बक्ता है सबन्तु हो क्या हुआ क्या हुआ कुछ नहीं कोई सपना देख रहते क्या हाँ सपना है तो क्यू देख रही ता लेकिन जू सपना में देखा कि वा क्यू कार्य कदमें नहीं देखना चाहता ये क्या कहर हूं verlink ठीक कह रहा हूँ, मैं अपने फर्स के खातिर अपनी बली दे सकता हूँ, लेकिन तुम दोनों की बली नहीं दे सकता, कली डैडी के पास फाम पर जाएंगे क्या हुआ साथ? टैपनी पंक्चर हो गई है, ज़र ठीक कर दो, अच्छी बात ममे मुझे चॉकलेट चाहिए, चॉकलेट, यहां कहा चॉकलेट मिलेगी, कोई दुकान भी तो नहीं है मुझे चॉकलेट चाहिए, मुझे चॉकलेट चाहिए अच्छाचा, चीख है, रो मत सुनिया भैरло यहां करीब में कोई चॉकलेट वगिरा का दुखान है यहां तो नहीं, आगे ऐक दुखान है सुनिय clinics यहां नश्देख में दुखान है मैं पिंकी के लिए चॉकलेट लेकर अभी आती हूँ जल्दी आना सुनो, तो फाइस स्टार दे न जल्दी तो इस चॉकलेट से ज्यादा मीठी है जल्दी आकोमाबिक आपॉटे हाँ आदी आकोमादी आएसोंचिआट्डे ब MultipनOoh हे लेकर भॉआई लेकर अप DS-T वो खुनी हमारा पीछा कर रहे है, चल लिए ओ सुनिये, पिंके को पदाजी के पास ही रहने दीजे, मैं तुमारे साथ चलूगी उमा नहीं वीजे, मैं तुम्हें अकेले नहीं जाने दूगी तुम मेरे साथ चल कर मुझे कमजोर कर दोगी वो पागल कुते हैं, उनकी नस नस में शैतान बसा हुआ है जिन से उनको फायदा होता है, उनका भी खुन कर देते हैं जिन से नहीं होता है, उनका भी जब तक मैं उन्हें खतम नहीं कर देता तुम्हें यही रहना होगा विजे ठीक कहता है बेटी मैदाने जंग में लड़ने वाले बहादूर का दिल पत्थर का होता है और उसके साथ में रहने वाली बीवी का प्यार उसे मूम बना देता है इसे जाने दे चाव विजे विजे होकर वापस आना तक्यू देड़ी, बाइ आना झाय झाय झाल प्रदान मंत्री का दूसरा प्लेन है यह ऐसे उड़ेगा भाल अझाल अझाल की वोनेगा फ्रमकान कि अगलेगा प्रमकान के संगे चान us अझाल के अभी प्लेका वी यह खाशना का दूने लिए प्रमकान का वॉरेका वॉरेका आपाश्या शूए तूमनों नानुसरा वालत शूए हाहा! हाँ! अपके कर झाल झाल! मुन्ह Dual यृ झार सिर्थ झार मुन्होוד पह़े पीरे से वियुन Nмат आथरो अडरी क्टा 1914 मदाओ वाए सर ठीपा थीपि भी बुझा रिटाना था्रों लग प्रण देज बची अुजए रादे बना भोची! उमा! उमा! डडडी! उमा! उम.. ड्री! डडडी! बची बची बचे मेरे इज मेरे वे जामात करो, मुझे कुछ नहीं होगा वो शेतान लोग उमा और पिंकी को उठा कर ले गए उनका पीछा करो उन्हें बचालो बेटाई जाओ जाओ वेजे जाओ तुमने कुछ नहीं बिगड़ा जनी तुमारे उस वर्दी वाले पती ने बिगड़ा है उस मखमली कबूतर से हमने कहा था कि शेरों के मूँ में गर्दन डालके जोच मारने की कोशिच न करे वरना गर्दन कट जाएगी मगर वो कबूतर नहीं माला अगर वो हमें पकड़ लेगा तो सरकार उसको क्या देगी तो फीते वो हम देते तुमारे खुन में उगलिया डुबा कर उसके बाजू पर खुद लगा देते टाइम का मैं लॉलिपॉप वरना तुमारे खुन में तुमारी लूटी हुई इजद का भी रंग मिल रहा देता शेर पड़ दिया चाहिए बड़े आ रहे है ट्रेन वो देखे समने से तुमारी मद दॉडी चलिया रही है चलते एड़े अदर आ नहीं हमने चोड़के बचाईये प्लीज मेरी बाच दुदे देहा के हाच अर्दे हो नहीं नहीं पिँए पिए पिए अध्याव पिए का बंख अलिजू। का बंख लटेज से our state का बंखेज्ट पर्दोर्वा और नहीं है पर अला नहीं है बस पेटे बस मैं जानता हूँ तुह दिल पर वो जखम है जिसका दुनिया में कोई हिलाज नही वो आग लगी है जो जिन्दगी बार आंसु बहाने से भी नहीं पूछ सकती मैं जानता हूँ तुम उन शैतानों को खत्म करके लोगों को सुक देना चाहते थे लेकिन उसके बदले में तुम्हारा अपना ही सुक लुटकिया यही जिन्दगी का असूल है पेटे इस चिता की आग में आंसु बहाने के बजाए इसकी आग को दिल में इंतकाम बनाकर तु जाओ उन शैतानों और मुझ्रमों को जला कर रख दो जिनने तुम्हारा घर उजाड़ा है आज से तुम्हारी जिंदगी का एक ही मकसद है इंतकाम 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 हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है है ए चोक्रा क्या चाहिए साब दो अंडे लेकिया हुआ हुआ है हुआ है हुआ है झाल झाल जाल खबी वह एपारो है गजर किव दी्डर को आखरे ही डवा का भण सन्व CI मोर खारो है आ hell खारो है प्ट WILL व週 बें मज़ा आ रहा है ना मुझ पर ऐसा जुलुबत कीजिये साब माफ कर दो माफ कर दो अब तक तुम दूसरों की जिन्दगियों को खिलोना बना कर खेलते आये हो आज खिलोना बनने की तेरी बारी है कमी ने साब मुझे बख्शनो साब जब दूसरे इसी तरह रो रोकर तुझ से जिन्दगी की भीक मांगते थे तब तुम लोग कहके लगाते थे अब लगा अहराम खोर हब बच की दिखा नगसम मत कीजिये साब मुझे बख्श दीजिये मुझे मत मारो आज तुझे पता चल रहा है कि जिन्दगी कितनी हसीन चीज है कुछ देर के बाद ये गारी यहां से हच जाएगी और तेरी बच्शूरत लाश खुबसूरती से यहां लटक क्यों नजर आएगी साब ऐसा मत करो साब प्लीज साब ऐसा मत करो सार प्लीज स्टेशन मुझे सिर्फ इतना बताना था कि बंबेपुना रोड पर पन्वल से दस किलो मिटर आगे एक पीपल का पेड है उससे एक आदमी लटक रहा है ज़रा जाकर देखिये कि वो जिन्दा है या मर गए सर एक बात मेरी समझ में नहीं आती वो आदमी था कौन जिसने इसी पेड़ पे लटकाया हो अरे चौकट राम जी अगर ये मालूम होता कि इसे पेड़ से किसने लटकाया है तो इंस्पेक्टर थापने अभी तक उसे गिरफ्तार नहीं कर लिया होता सर अब है उड़ा हो गया चलो सब लग चलो मेरे नाम की ऐसी की तैसी करने वाले तेरी ऐसी की तैसी अटासी टॉने हम कसम खाते है जब तक उस इंस्पेक्टर के खून से तेरे कबर पे छड़काव न कर दे हम पे जिन्दगी खरैश हराम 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 है कर दो हराम हराम हालो बेवक्त फोन करने की माफी चाहता हूँ दरसल बात यह है कि बंबेपुना रोड़ पर एक छोटी सी चाय की दुकान है वहाँ एक आदमी का खुन हो गया है क्या? खुन हो गया? मेरे ख्याल में जिसने भी यह खुन किया है पड़े ही इत्मिनान के साथ किया है आराम के साथ जाट पी है आराम के साथ तिग्रेट पी है और आराम के साथ खुन करवड़ आप इंगे Mr. Bharat, देख देख फोटोग्रॉफ उंग्लियों के निशान, पैरों के निशान सब यही साबित करते हैं कि कातिल सिर्फ टोनी ही है आप क्या भखवास करते हैं, तो उनी फासी का फंदा लगा कर मर चुका है, हम लोगों ने अपने हाथों से उसे दफन किया है, वो कतल कैसे कर सकते हैं? आप ठी कहते हैं सर, उसकी कबर फटका मार कर मिट्टी मैंने ही डलवाई थी, ये सुनिए, वो मर चुका है, दफन कर दिया गया है, तो कबर फाल कर बहार निकलाओ, चलो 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 जल्दी करो, हर्या फर्या में पर ठाइम नहीं है, अगर मुझे खुछ सा आ गया, मैं तुम कंबल की तरह मट्टी को हटा कर बाहर निकलता है, खुन करता है, वापस जाता है, मिट्टी के कबर पर लेट कर, कंबल की तरह मट्टी को ओड़ कर सो जाता है, शड़ा फिया, उल्लू के पठे, ये अकल की बात तुमारी खुपणी में कैसे आ गई, क्योंकि अकल की बात आ तोनी हम मरा पड़ा है और कतल के जगह इसके उंगलियों के निशान और इसके जूतों के निशान पाए जाते हैं हल्ट सबस्क्राइब क्या हुआ चोटे तोनी के इंस्पेक्टर विजय ने जगू का भी खून कर दिया है और अब हमारी तलाश में निकल पड़ा है मैं उस इस्पेक्टर के बच्चे को जिन्दा जला कर खा कर दूगा नहीं बड़े नहीं जोटे के होते हैं ये काम तुमको नहीं करना चाहिए मैं मैं आज उस हराम के पिल्ले को खत्म कर दूँगा उसके खून का छिड़का तोनी की कपर पे करके मैं लोटूँगा कर दूँगा प्राओं कर दूँगा कर दूँगा दूँगा कर दूँगा इस एक्रेजर वक्रेंब कि अखब दो एक्रेंग प्रह इंख अ कर दो थै आए य्छै ते य्छिर काई यली था युद ते हैste युष युष युट युटिव था युथ झाल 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 झाल! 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 ऑफोर माध्vak तुने मेरे तीन साथियों का खुन किया है मा है तेरे खुन से पनी प्यास बुझांगा तुने मेरे बीवी भी इसी तरह रो रो कर तुस्ते अपनी जिंदगी की भीक मांग रही थी मांग रही थी वो गिड़ गिड़ा रही थी और तुसकी मौत पर हस रहा दा कमी ने कहके लगा रहा था यह आज भी हख लगा के अपनी मोद पर तेरि मोद के तरक तर तरह आ ऑड है। अपीतनी कलिस में के ल्गा वे back Mär brand यह हाणा यहाणा इसलोग, खादर इसलोग जिले भीध को चार ग्रश्य से तना पाल यहक्रकष्य कि ओाने और दोब हIर नुड़ ड्तम कि पल्चभु टहें कि उल्चलम पतित जिफ्दना और कि चल्चलुंबड़़्ू़ उन्चारों का खूल तुम नहीं किया है। यससर, मैंने उन्चारों के गुनेगार शरीर से, उनकी गंदी आत्मा निकाल कर, उन्हें महत के हवाले कर दिया। मैं ही उनका कातिल हूँ। लेकिन आपको ताज्यू हो रहा होगा, कि अगर मैं उनका कातिल हूँ, उसकी हतेलिया काट ली थी उसके जूदे निकाल कर खुद पहन लिये उसकी हतेलिया की खाल निकाल कर अपनी दस्तानों पर चड़ा लिये थी इसलिए हर जगा जहा है मेरा हाथ लगता विकि तोनी के उंगलियों के निशान बन जाते जहां मैं गाता तोनी के कदमों की चाप बन जा दी और इस तरह मैंने उसके तीनों साथियों का खून कर दिया लेकिन क्या तुम जानते हो कि कानून तुमें इस जर्म की कितनी सक्त सदा देगा सदा मैं अगर चाहूं तो कानून मुझे सदा दे ही नहीं सकता क्योंकि कानून के पास मेरे खिलाफ ना कोई सबूत है ना कोई गवा मैं अगर चाहूँ तो सारी उम्र आज़ादी की जिन्दगी गुजार सकता हूँ लेकिन मैं कानून की नौकरी से भले ही अलग हो गया हूँ मगर मैं कानून का गद्दार नहीं हूँ मैं इंसाफ को धोगा देकर जिन्दा नहीं रहना चाहता हूँ वैसे भी अभी जिन्दगी में रह क्या गया हूँ मैं अपना जर्म कबूल करते हुए हर सजा भुगतने के लिए तेयार हूँ डियाजी साहब प्लीज अरेस्ट मी अजीब चीज है ये नाय हजारों इससे ने घर मिटाए करे है फिर भी राज देखिये बंधी ये है पट्टी आँख पे के जूट सची नजर नाय ये हो रहा है आज देखिये आके भरी है और हत करी है हमका मिला ये इनाय कर दो कर दो मिला ये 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 आज कर दो कर दो दो कर दो कर दो